Hello everyone, I hope आप सब ठीक होंगे। चलिए आज के वीडियो में देख रहे हैं हम holding and subsidiary company. Holding और SUBSIDIARY COMPANY क्या होती है देखते हैं। ये kinds of company, kinds of company में ये एक काइंड है, होल्डिंग एक अलग काइंड है और SUBSIDIARY एक अलग काइंड है। ये दोनों के मीनिंग मिलते जुलते हैं, इसीलिए मैंने ये दोनों का वीडियोस एक ही साथ बनाएंगे बोल के सोचा। हर एक कंपनी का हर एक काइंड्स अलग अलग बना रहा हूँ, बट ये दोनों कंपनी का, ये दोनों कंपनीज का एक साथ वीडियो बना रहा हूँ, क्यों इसका मीनिंग मिलता जुलता है इसीलिए। चलिए फर्स्ट होल्डिंग का देखिए, उसके बाद SUBSIDIARY का देखते हैं। होल्ड दोनों का एग्जाम्पल भी दूंगा मैं, चलिए देखते हैं। HOLDING COMPANY, a holding company is a company whose primary business is holding a controlling interest in the securities of other companies. एक HOLDING COMPANY एक कंपनी है जिसका मेन प्राइमरी पर्पस या मेन प्राइमरी बिजनेस रहता है जो दूसरे कंपनीज के सिक्योरिटीज़ को कंट्रोल करे या होल्ड करे। मतलब जो दूसरे कंपनीज रहते हैं जैसे छोटे कंपनीज, वो वो कंपनीज को HOLDING COMPANY क्या करता है, उसको कंट्रोल करता है। मतलब कंट्रोल कैसे करता है, उसके 50% से भी ज़्यादा जो स्टॉक्स रहते हैं उसके कंपनी में वो अपने नाम पे ओन करता है, मतलब उसे परचेस करता है 50% ज़्यादा स्टॉक्स। सो स्टॉक्स ओन करने के बाद क्या हो जाता है, वो उस, वो उसका 50% से ज़्यादा हो तो वो उसका मेन मालिक हो जाता है। सो इसका मेन काम रहता है HOLDING COMPANY का, जो दूसरे कंपनीज रहते हैं छोटे छोटे कंपनीज, उसको उस कंपनीज में अपने 50% से भी ज़्यादा शेयर्स ओन करता है। So a holding company usually does not produce goods और सर्विसेज इटसेल्फ। ये HOLDING COMPANY क्या रहती है, ये कुछ भी गुड्स पर गुड्स प्रोड्यूस नहीं करती या सर्विस प्रोड्यूस नहीं करती और ना ही ये गुड्स सेल करती है। इसका जस्ट काम रहता है जो भी प्रॉफिट आया वो प्रॉफिट को लेना ख़त्म। HOLDING COMPANY का जस्ट यही काम रहता है। Its purpose is to own shares of other companies to form a corporate group. So इसका मेन परचेज, मेन पर्पस रहता है जो दूसरे कंपनीज है, जो दूसरे कंपनीज के जो शेयर्स है वो 50% से भी ज़्यादा शेयर्स अपने नाम पे ओन करें और जो भी नेट प्रॉफिट मिलता है वो नेट प्रॉफिट, आ, ले ले और जो भी थोड़ा डेब्ट्स होते हैं वो ये भी पे करता है, डेब्ट्स भी पे करता है HOLDING COMPANY. सो अभी आगे है meaning. A holding company is a parent business entity, usually a corporation that does not manufacture anything, sell any products or services or conduct any other business operations. So holding company क्या है, HOLDING COMPANY को पेरेंट कंपनी भी कहा जाता है, पेरेंट कंपनी भी कहा जाता है HOLDING COMPANY को। ये कुछ गुड्स मैन्युफैक्चर करता ना कुछ ना करता, ना गुड्स सेल करता ना क्या नहीं करता, जस्ट मैंने जैसे कहा ना ही कोई बिजनेस करता, जस्ट नेट प्रॉफिट देखता, नेट प्रॉफिट ले लेता और कोई कर्जा है लायबिलिटी है वो पे करता। It purpose as the name implies is to hold the controlling stock और membership interest in other companies. So holding company का मेन पर्पस क्या रहता है, जो भी उसके स्टॉक है उसको होल्ड करे, कंट्रोल करे और उस कंपनी में मेंबरशिप ले, ये सब काम करता है HOLDING COMPANY. मैं आपको एक बेस्ट एग्जांपल देके HOLDING COMPANY का मीनिंग क्लियर करता हूँ।
अब जैसे एग्जाम्पल है रिलायंस ग्रुप। रिलायंस ग्रुप किसका है? अंबानी सर का है। रिलायंस ग्रुप के ओनर कौन है? अंबानी सर है। तो रिलायंस ग्रुप क्या होगा? HOLDING COMPANY हो गई। वो क्या करते हैं? जियो को होल्ड करते हैं। जो जियो अपने पास सिम कार्ड्स है ना, टेलीकॉम कंपनी है जियो, सो जियो को वो होल्ड करते हैं। मतलब जियो के जो जियो के दूसरे भी शेयर होल्डर्स है, बट सबसे ज़्यादा शेयर्स अंबानी सर के हैं जियो में। फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा जियो में अंबानी सर के शेयर्स है। तो दूसरे भी शेयर होल्डर्स है, बट दूसरे इतने ज़्यादा शेयर्स वो नहीं करते। So Jio is the subsidiary company. यहाँ पर एग्जाम्पल में Jio is the subsidiary company and Reliance is the Reliance group is the holding company. Jio subsidiary कैसा होगा मैं आपको बताता हूँ। अब चलिए देखते हैं SUBSIDIARY COMPANY. SUBSIDIARY COMPANY आ गए और SUBSIDIARY का a subsidiary is a company that belongs to another company which is usually refer to as parent company और द HOLDING COMPANY. जो मैंने पिछला HOLDING COMPANY का मीनिंग बताया था उसका ऑपोजिट है SUBSIDIARY COMPANY, opposite. So subsidiary एक कंपनी है जो दूसरे कंपनीज को बिलोंग करती है, दूसरे कौन से कंपनीज को? पेरेंट कंपनी या HOLDING COMPANY को। सो HOLDING COMPANY क्या करती थी? होल्ड करती थी, बट ये कंपनी SUBSIDIARY क्या कंपनी है? वो HOLDING COMPANY ओन करी, सो ये कंपनी रहती है SUBSIDIARY COMPANY. जो कंपनीज को HOLDING COMPANY होल्ड करती है ना, वो कंपनीज को SUBSIDIARY COMPANY कहा जाता है। The parent holds a controlling interest in the subsidiary company, meaning it has और controls more than half of its stock. So parent company क्या है? पेरेंट कंपनी के जो पेरेंट कंपनी क्या करती है, सारा का सारा जो भी स्टॉक्स रहता है, सारा नहीं सॉरी, जो भी हाफ से ज़्यादा फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा स्टॉक्स को ओन करती है, कंट्रोल करती है SUBSIDIARY COMPANY को, parent company. So subsidiary company मतलब जिस, जिसके शेयर्स होल्ड होते हैं, HOLDING COMPANY मतलब जो होल्ड करता है। सो ये था SUBSIDIARY एंड HOLDING COMPANY में डिफरेंस। सो और एक बार मैं आपको समझा देता हूँ इसका एग्जांपल्स। रिलायंस ग्रुप क्या होगा? रिलायंस ग्रुप HOLDING COMPANY होगा, और जियो क्या होगा? जियो होगा SUBSIDIARY COMPANY. जो रिलायंस ग्रुप होल्ड करता है, जियो क्या है? जियो होल्डिंग लेता है रिलायंस ग्रुप से। ये था, ये था HOLDING एंड SUBSIDIARY कंपनीज के मीनिंग। आई होप आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट समझने आया होगा। समझने आएगा तो एक वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। और जैसे मैं B.COM 2nd SEM NEP syllabus start कर दिया था, CORPORATE ADMINISTRATION हमारा syllabus चल रहा, syllabus चल रहा, उसमें एक टॉपिक था। आई होप आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और पिछले जो भी वीडियोस मेरे हुए हैं मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स देख लीजिएगा। Thank you so much.